Welcome to all of you, आप सभी लोग का स्वागत है, ठीक है। आज हम लोग एक्चुअली डिस्कशन करने वाले रहेंगे उस टॉपिक के बारे में जिसके बारे में पहले जानकारी दिया हुआ था कि Maxwell stress tensor क्या हुआ करता है, ठीक है। तो उसका हम लोग एक एक्सप्रेशन देखे थे मैट्रिक्स के फॉर्म में। तो मैट्रिक्स के फॉर्म में जो Maxwell stress tensor उसको कैसे अभिव्यक्त करते हैं, मतलब जो डेरिवेशन है एक तरह से जो है किसके लिए, Maxwell stress tensor के लिए, आज हम लोग उसका डिस्कशन करेंगे। तो थोड़ा बहुत आपको जानकारी जो है tensor के बारे में रहना चाहिए, कुछ थोड़े बहुत जानकारी आपको गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम के बारे में रहनी चाहिए, ठीक है। इस तरह का कॉन्सेप्ट आपके पास है जिसमें गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम का तो जानकारी नॉर्मली उम्मीद करते हैं कि आपके पास होंगे ही, थोड़े बहुत स्ट्रेस के बारे में और tensor के बारे में जानकारी भी आपको रहना चाहिए, ठीक है। तो देखिए tensor जो एक तरह से, जैसा कि पहले भी बताए हुए थे, जैसे आप किसी फिजिकल क्वांटिटी का कैटेगराइजेशन पहले पढ़े थे, शुरुआती दौर में आप स्केलर के रूप में डील करते रहते थे फिजिकल क्वांटिटी को, फिर बाद में आप पढ़े कि कई सारे ऐसे फिजिकल क्वांटिटी रहते हैं जिसमें डायरेक्शन का सेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा करता है, ठीक है। मतलब क्वांटिटी जो है मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन का भी जरूरत एक्चुअली रहा करते हैं। तो उसको आप कैटेगराइज किए वेक्टर क्वांटिटी के फॉर्म में, जिसमें आप प्राय जो है तीन डायमेंशन को लेकर चलते थे, थ्री कंपोनेंट्स लेकर चलते थे, थ्री डायरेक्शन लेकर चलते थे, ठीक है। कुछ वैसे क्वांटिटी रहते हैं जिसका डायरेक्शन को आप सिर्फ तीन कंपोनेंट से नॉर्मली जिसको डील नहीं कर सकते हैं, ठीक है। मोर देन थ्री कंपोनेंट्स का जरूरत एक्चुअली पड़ा करेंगे, ठीक है। तो आप समझिए कि मोटे तौर पे जो है उस तरह का जो क्वांटिटी एक्चुअली रहा करता है उसको हम लोग tensor के रूप में उसको जो है एक तरह से डील करा करते हैं। तो आप तीन तीसरा कैटेगराइजेशन एक तरह से, जैसे पहले आप स्केलर क्वांटिटी पढ़ें, फिर वेक्टर क्वांटिटी पढ़ें, उसका एक अलग आपको जो एक तरह से रूल रहा करता है जो कि आप सीखे हुए हैं। उसी तरह से जो है कई सारे फिजिकल क्वांटिटी जो रहते हैं वो tensor को एक्चुअली फॉलो करा करता है। तो tensor का एक अपना मैथमेटिक्स एक्चुअली है, ठीक है। तो उसके बारे में बेसिक जानकारी आपके पास है तो काफ़ी आराम लगेगा, चीज़ों को सहूलियत समझ में आएगा, और नहीं तो थोड़ा बहुत आपको अनजाना टाइप का आपको लग सकता है। कठिन तो नहीं बोल सकते लेकिन थोड़ा अनजाना टाइप का आपको जो टॉपिक लग सकते हैं। फिर भी कोशिश करेंगे चीज़ें आपको समझ में आता हुआ रहे, नहीं तो आप थोड़े बहुत जो है tensor के बारे में जो आप पढ़ सकते हैं। लेकिन चूंकि अभी उतना डिटेल में भी आपको काम करना नहीं है आपको डेरिवेशंस के बारे में, तब इसके चक्कर में आप पूरा का पूरा tensor पढ़ने के लिए आप चले जाइए तो ये चीज़ें जो है इतना सूटेबल नहीं रहेगा। लेकिन फिर भी एज ए इंटरेस्ट आप tensor के बारे में जानकारी ले सकते हैं, वरना मैथमेटिकल फिजिक्स वाले सेक्शन में tensor के बारे में जानकारी दिया हुआ रहेगा, ठीक है। तो हम लोग आते हैं किसके बारे में, डेरिवेशन जो है Maxwell stress tensor के बारे में, ठीक। तो हम लोग इस टॉपिक के बारे में ये करते हैं। इससे पहले आपको जानकारी होना चाहिए कि ये Maxwell stress tensor क्या होता है, जिसका वीडियो आपको जो है डला हुआ है एक्चुअली जो, ठीक है, उसको भी आप देख सकते हैं, ठीक। तो हम लोग जो है कुछ चीज़ों को पहले जो है हम लोग कंसिडर करते हैं जो कि सिंबल एक्चुअली रहा करेंगे, जैसे टी पी क्यू जो हम लोग सिंबल कंसिडर कर रहे हैं। कैसे मान लीजिए हम लोग सपोज कर लीजिए वेक्टर में करते थे तो कैसे लिखते थे, कोई फोर्स क्वांटिटी है, कोई क्वांटिटी मान लीजिए फोर्स है तो उसको वेक्टर के रूप में, तो उसका हम लोग तीन कंपोनेंट देते थे, F X, F Y, F Z, ऐसे करके देते थे ना, तीन component, X component, Y component, Z component, तो लिखते थे ना F X, F Y, F Z. तो उसी तरह जो tensor एक्चुअली इसके मोर देन थ्री कंपोनेंट्स हो सकते हैं, मतलब ज़्यादा कंपोनेंट्स एक्चुअली हो सकते हैं, ज़्यादा डायरेक्शन का जरूरत पड़ेगा एक्चुअली जो है इसको एक्सप्रेस करने के लिए जो, ठीक है। तो हम लोग उसको जनरल फॉर्म में मान लेते हैं कि उसका पी यू क्यू कंपोनेंट एक्चुअली है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग इसको कंसिडर कर सकते हैं।
तो मान लेते हैं कि जो tensor एक्चुअली जो stress tensor है उसका पी क्यूथ कंपोनेंट जो है उसको हम लोग टी पी क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और जो ये आपका डी एफ पी जो एक्चुअली है वो एलिमेंट्री एक्चुअली टर्म है, ठीक है, किसके लिए, पीएथ कंपोनेंट ऑफ फोर्स के लिए, ठीक है। Pth component of force DF जो कि ट्रांसमिट हो रहा है अक्रॉस एलिमेंट्री सरफेस डीएस के, ठीक है। और डीएसक्यू जो है एक्चुअली कंपोनेंट ऑफ सरफेस है, सरफेस का कंपोनेंट किस डायरेक्शन में, क्यूएथ डायरेक्शन में एक्चुअली जो है, ठीक है। तो यह हुआ, यह हम लोग जो है सिंबल से परिचित हुए, इसी का इस्तेमाल हम लोग आगे करेंगे चीज़ों को डिस्कस करने में। अब जो है as a stress tensor, stress tensor के रूप में, चाहे वो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड का stress tensor हो, चाहे मैग्नेटिक फील्ड का stress tensor हो, चाहे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का stress tensor हो एक्चुअली हो, ठीक है, या और भी कोई अदर stress tensor क्वांटिटी है तो उसको हम लोग डील कर सकते हैं, ठीक है। अभी हम लोग का जो फोकस रहेगा प्राय इलेक्ट्रोस्टैटिक stress tensor के बारे में जानकारी रहेगी, ठीक है। चीज़ें समझ में आ रहा है ना, ठीक है, चीज़ें इजी है, ठीक है। और अच्छा से आप उसको जो है कंसंट्रेट होकर सुनिएगा तो थोड़ा अनजाना होते हुए आपको कठिन लग सकता है, लेकिन वो अनजानता की वजह से, फिर भी हमारा कोशिश रहेगा चीज़ों को सिंप्लीफाई करके आपको देने का। कुछ थोड़ा बहुत आपको जो डिस्टर्बेंस क्रिएट होंगे वो आपको tensor का जो हम लोग मैथमेटिक्स थोड़ा इस्तेमाल करेंगे हल्का, उसके वजह से आपको रहेगा, बाकी चीज़ें फ्लो में समझ में आता रहेगा। तो देखिए as a stress tensor the component DFP, अभी फिलहाल कुछ टॉपिक आसान रहेंगे जहां से थोड़ा सा आपको अजीब सा लगेगा हम वहां हिंट कर देंगे, ठीक है। एज ए stress tensor जो कंपोनेंट है डीएफपी का जो है उसको आप कैसे दे सकते हैं, समेशन, ठीक है, सारा कंपोनेंट को हम लोग जो है एक तरह से ऐड कर दे रहे हैं, ठीक है, जहां के Q is equal to one से लेकर के एस तक जो है T P Q D S Q से हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वाला जो आपका, आप ऐसे समझिए थोड़ा सा, देखिए आप एग्जाम्पल के रूप में बोल रहे हैं, ठीक है, एग्जैक्टली रूप से नहीं, लेकिन थोड़ा समझने के लिए आप जो है एक तरह से ये फोर्स लिखा हुआ है, ऐसा समझिए आप, ठीक है। और ये जो एक्चुअली क्वांटिटी वो स्ट्रेस क्वांटिटी है, stress tensor क्वांटिटी मतलब कुछ स्ट्रेस टाइप का क्वांटिटी है, तो आप उसको ऐसा समझ सकते हैं कि वो क्या है, force per unit area type का कुछ टर्म है एक्चुअली जो है, ठीक है। तो force per unit area type का है और कुछ ये एरिया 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 वाला टर्म कैंसिल हुआ तो आपको फोर्स वाला टर्म मिलेगा। एक समझने के लिए बोल रहे हैं, एग्जैक्टली वैसा सिचुएशन नहीं है, फिर भी समझने के लिए आप इस तरह का बातों को समझ सकते हैं, थोड़ा सा कंफर्टेबल महसूस कर सकते हैं उस तरह से जो, ठीक है। आप समझिए कि stress tensor है तो स्ट्रेस फोर्स और सम पर यूनिट एरिया टाइप का कुछ टर्म है और ये इनटू एरिया, तो क्या हो गया फोर्स टर्म, जो कि ये लिखा हुआ आपको जो, ठीक है। अब जो है जैसा कि हम पहले भी बोल रहे थे कि कोई वॉल्यूम फोर्स जो एक तरह से अप्लाई हो रहा है किसी इनक्लोज्ड सरफेस पे, ठीक है, और वो जो ट्रांसमिट हो रहा है वो किस तरह से ट्रांसमिट हो रहा है आपको जो है ट्रांसमिट हो रहा है सरफेस से एक्चुअली जो है, ठीक है, जो कि सरफेस फोर्स के रूप में ट्रांसमिट हो रहा है। जो ये फोर्स लगा रहे हैं ना, वॉल्यूम फोर्स जो एक्चुअली लग रहा है वो सरफेस के थ्रू यदि ट्रांसमिट हो रहा है सरफेस फोर्स के रूप में, तो उसके लिए हम लोग काम करने वाले हैं अभी। तो इसको आप इस तरह से करके लिख सकते हैं। चूंकि इसका नेचर सिमेट्रिक टाइप का रहा करता है इसलिए आप इसको इंडिविजुअली भी सेटिस्फाई कर सकते हैं, मतलब इसको आप ऐसे भी करके लिख सकते हैं इंडिविजुअली, सिमेट्रिकली रहने की वजह से इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक। तो ये आपका हुआ। अब जो है ये हमारा इक्वेशन नंबर वन इसको कंसिडर करते हैं और ये वाला जो इक्वेशन है इसको हम लोग इक्वेशन नंबर टू, एक मिनट जस्ट, ये आपका एक मिनट जस्ट, ये आपका, हम्म, ठीक है, वो थोड़ा लाइन खींच गए थे इसलिए इसको हटा रहे थे। तो ये आपका जो इक्वेशन एक्चुअली है, इसको इक्वेशन टू लेते हैं, ठीक है। ये आपका सिमेट्रिक नेचर होने की वजह से tensor का हम लोग इस तरह से करके लिख सकते हैं इक्वेशन वन को जो, ठीक है। और इसको आप इंटीग्रेट कर दीजिए दोनों तरफ तो क्या हो जाएगा, ये फोर्स वाला टर्म आ जाएगा जो कि pth component of the force है, इसके बारे में हम लोग आगे चर्चा करेंगे और डिटेल में, ठीक है। तो इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं, इस इक्वेशन टू इसको हम मान लेते हैं, ठीक है। इसके बारे में हम लोग जानकारी भी लेंगे कि इक्वेशन टू एक्चुअली क्या बता रहा है, ठीक है। हम लोग आगे इसके बारे में डिस्कस करेंगे। अभी फिलहाल तो स्टेप क्लियर है, ये क्या किया हम लोग जो है सिंपल सा स्टेप है, ठीक। अब जो है ये हम लोग जो है एफपी जो लिए हुए थे, क्या लिए हुए थे, वो पीएथ कंपोनेंट एक्चुअली था फोर्स का, किस फोर्स का, वॉल्यूम फोर्स का एक्चुअली, ठीक। तो understanding F B as a volume force, हम लोग एफपी को जो है किस तरह कंसिडर करते हैं, वॉल्यूम फोर्स, ठीक है, के रूप में कंसिडर करते हैं। से मान लेते हैं जैसे कि pth component of the volume force है, ठीक है। तो आप एफपी को क्या लिख सकते हैं, इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है, आप इस, इस रूप में लिख सकते हैं। और वॉल्यूम फोर्स के रूप में यदि आप लिखते हैं तो आप ऐसे करके लिख सकते हैं, वॉल्यूम फोर्स के रूप में जो है, जैसे ये आप फोर्स क्या है, ये वॉल्यूम फोर्स एक तरह से समझिए कि force per unit something volume है और इनटू वॉल्यूम तो फोर्स टर्म आ गया आपको जो है, तो इसको हम लोग वॉल्यूम फोर्स बोला करते हैं, ठीक है। तो ये आपका इस तरह से आप इसको करके लिख सकते हैं। तो गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम को यदि आप लगाते हैं किसके फॉर्म में, tensor के फॉर्म में, tensor के फॉर्म में गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम को लगाना, ठीक है। बाकी तो आप वेक्टर कैलकुलस के फॉर्म में जानते हैं कि कैसे जो हम लोग वॉल्यूम इंटीग्रल को सरफेस इंटीग्रल में कन्वर्ट करा करते हैं, इसमें भी कुछ उस तरह का बात है, लेकिन हम लोग tensor के फॉर्म में गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम को लगाएंगे, ठीक है। अब ऐसा तो है नहीं कि गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम का नाम ही नहीं सुने, वरना आप फिर चीज़ों को आप ग्रेजुएशन के स्टूडेंट थे तो जाहिर सी बात है गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। हाँ, थोड़ा tensor फॉर्म में कैसे लगता है उसके बारे में बातें आपको थोड़ा सा अलग लग सकता है, लेकिन आप पहले से जानते हैं कि गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम क्या कन्वर्ट करता है, सरफेस इंटीग्रल को वॉल्यूम इंटीग्रल में कन्वर्ट करके आपको देता है, ठीक है। तो आप उसके रूप में आप इसको देखिए, जो आपका इंटीग्रल क्या हुआ, वॉल्यूम इंटीग्रल सरफेस इंटीग्रल में कन्वर्ट हुआ, लेकिन ये वेक्टर कैलकुलस की तरह नहीं किया हुआ। ध्यान दीजिए कि tensor फॉर्म में हम लोग गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम को लगाएं एक्चुअली जो, ठीक है। तो इसको इस फॉर्म में करके आप लिख सकते हैं। थोड़ा सा आप समझने के लिए जो है इसको बैलेंस रूप में आप इसको समझिए, ये बराबर लिखा हुआ है टर्म कैसे, ये हम लोग टी जो हम लोग टेंशन वाला लिए हुए हैं, ठीक है, और इधर जो है कुछ लीनियर टाइप का टर्म लिया हुआ है और ये वॉल्यूम टाइप का टर्म है, तो ये क्या होंगे, लीनियर टर्म और वॉल्यूम टर्म में से आपको लीनियर टर्म एक कटेगा तो ये सरफेस टर्म एक्चुअली आ जाएंगे, तो वैसे ही लिखा हुआ है टी पी क्यू और फिर ये सरफेस टर्म, ठीक है, समझने के लिए बताएं, बाकी तो tensor फॉर्म में गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं उसको जो, ठीक है। अब जो है चूंकि पीएथ कंपोनेंट आपको जो है क्या है वॉल्यूम फोर्स के रूप में हम लोग लिख रहे हैं, उसको in terms of stress tensor कैसे लिख सकते हैं, इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग सिंबल दिए pth component of the volume force. ये जो लिखा हुआ है ना एफ वी पी जो है एक सिंबल है एक तरह से, किसके लिए, pth component of the volume force के लिए, जिसको आप लिख सकते हैं क्या, do T P Q by do X Q, ठीक है, इस रूप में लिख सकते हैं। और इसको हम लोग इक्वेशन नंबर थ्री कंसिडर कर लेते हैं, ठीक, equation one two and this is three, ठीक।
क्लियर है ना? ठीक, कुछ बातें रहता है तो आप उसको जो है नॉर्मली कमेंट वाले सेक्शन में जो है आप उसको जानकारी दे सकते हैं। यदि हमको और क्लियर करने का ज़रूरत पड़ता है इनकेस तो उसके लिए अलग से वीडियो जो है बनाए जाएंगे एक्चुअली जो, ठीक है। बाकी इसे पूरा कोशिश है चीज़ें समझ में आए। अब आप पे निर्भर करता है कि आप थोड़ा tensor वगैरह के बारे में कितना जानते हैं और कितना थोड़ा सा कंफर्ट में, लेकिन बहुत ज़्यादा डिटेल में tensor को नहीं लगाया जा रहा। ऐसा भी नहीं दिमाग पर लगा लीजिए कि tensor बहुत ज़्यादा इसमें कुछ डिटेल फॉर्म में लग रहा है, सिंपल फॉर्म में जो एक तरह से लग रहे हैं। कुछ स्टेप्स थोड़े अनजाने आगे चल करके आपको लग सकते हैं, लेकिन वो लॉजिकल लगेंगे आपको, जो उसमें भी बहुत बड़ा दिक्कत नहीं आएंगे, ठीक है। अब जो है जैसा कि बोले थे कि इक्वेशन टू के बारे में बताएंगे कि इक्वेशन टू क्या बता रहा है, ठीक है। तो जो तीन इक्वेशन और दूसरा इक्वेशन जो लिए वो क्या कह रहा है एक्चुअली जो, ठीक है, उसके बारे में जानकारी। ऐसा एग्जाम में नहीं लिख देते कि वो क्या कह रहा है, आप जानकारी देते हैं, हम समझा रहे हैं, इसलिए हम इसको जो है एक प्रश्न के रूप में आपके सामने रखें कि इक्वेशन थ्री जो है और टू क्या जानकारी दे रहा है, क्या कह रहा है। मतलब ऐसा तो नहीं कोई बात करेगा कान लायक सुनिए एक्चुअली जो है, कहने को तो फिजिकली आप इंटरप्रेट जो कर रहे हैं एक्चुअली इस मैथमेटिकल फंक्शंस का जो एक्चुअली जो किस रूप में है और क्या जानकारी फिजिकली रूप से देता है। तो देखिए जो हम लोग का इक्वेशन थ्री था इस तरह से लिखे थे, ठीक है। तो ये क्या जानकारी देता है, ये वॉल्यूम फोर्स जो है बता रहा है कि उसको आप एक्सप्रेस कर सकते हैं, लिख सकते हैं इसके टर्म में, कैसे, as a tensor divergence of quantity T, ठीक है, जो कि टी एक तरह से tensor आपका जो कैसे हम लोग बोलते हैं कि वेक्टर क्वांटिटी, तो ठीक है, तो वैसे ही जो है ये tensor क्वांटिटी के रूप में आप इस तरह से जो है वॉल्यूम फोर्स को क्या कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं वॉल्यूम फोर्स को, ठीक है, जो कि एक तरह से स्ट्रेस क्वांटिटी रहा करते हैं, ठीक है। The quantity T can be given by equation two, और वो जो क्वांटिटी टी है उसको आप इक्वेशन टू से दे सकते हैं, कैसे, इस सेट ऑफ इक्वेशन से दे सकते हैं। और ये क्या जानकारी देता रहता है, as a surface stress tensor बताता रहता है, ठीक है। तो ये आपका हुआ इक्वेशन वन सॉरी टू और थ्री क्या बता रहा है एक्चुअली। अब हम लोग जो है थोड़ा स्टेप को जो है अब दूसरे रूप में लेकर के चलते हैं। इससे पहले जो बातें था काफ़ी सिंपल बातें था, अब जो है थोड़ा सा आपको जो है अनजानता लगेगा, जो हम आपको बोल रहे थे हल्का अनजान लगेगा, तो बस अभी जो डिस्कस करने वाले हैं ना इसके बाद जो है ठीक है थोड़ा अनजानता लगेगा, बाकी हम लोग रिजल्ट के पास पहुंच जाएंगे, ठीक है। जब तक आपको थोड़ा ज़्यादा मतलब जो अनजान या कठिन टाइप का थोड़ा बहुत लगने लगेगा तब तक हम लोग रिजल्ट के पास पहुँच जाएंगे, मतलब कठिनाई का सामना ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। थोड़ा बहुत कुछ टॉपिक कुछ स्टेप्स जो है थोड़ा अनजान लग सकते हैं, फिर भी वो लॉजिकल रहेंगे। तो आगे बढ़े, ठीक है। बाकी आप नोट भी करते रहते हैं, ऐसा नहीं कि बस सुनते रहते हैं, ये कोई इंटरटेनिंग टाइप का वीडियो नहीं है उस तरह का जो है नॉर्मली जो है आपको पीछे क्लास का जैसे आप सिंपल सिंपल चीज़ें पढ़ते रहते हैं उस तरह का वीडियो नहीं है कि आप जैसे मर्जी वैसे देख लीजिए। काफ़ी कंसंट्रेट होकर के आपको इमेजिन करना रहा तो उसमें भी आप काफ़ी नए कॉन्सेप्ट को एक्चुअली पढ़ रहे हैं, ठीक है। बाकी तो फिर ये आप आगे बढ़ जाइएगा तो पुराने कॉन्सेप्ट हो जाएंगे, जिस चीज़ को पढ़ ली हो फिर पुराना हो गया एक्चुअली जो है, ठीक है। The tensor corresponding to volume force, जो ये tensor है कॉरेस्पॉन्डिंग टू वॉल्यूम फोर्स, ये यूनिक नहीं हुआ करते हैं, ठीक है। इसमें इस यूनिक नहीं होते तो इसका मतलब उसके आगे पीछे कुछ टर्म को आप ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं एक्चुअली उसके पास जो है, ठीक है, और उसको फिर उसके रूप में कंसिडर कर सकते हैं।
तो वही बोला जा रहा है कि यूनिक नहीं होते हैं and an additional tensor having very small divergence can be added to it, ठीक है। और एक एडिशनल tensor जो है जिसके पास काफी स्मॉल डाइवर्जेंस एक्चुअली रहा करते हैं उसको आप ऐड कर सकते हैं इसमें एक्चुअली जो है, ठीक है। तो वॉल्यूम फोर्स जो एक्चुअली रहा करते हैं फ्री स्पेस में कैसे लिख सकते हैं हम लोग, जो एफ वी को जो है लिख सकते हैं रोई वेक्टर और इसको रो को जो हम लोग इसको डाइवर्जेंस ऑफ डी वेक्टर, मतलब डाइवर्जेंस के फॉर्म में इसको आप अभिव्यक्त कर सकते हैं, ठीक है, इस रूप में जो है। चूंकि हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड के बारे में बात कर रहे हैं इसलिए हम लोग ई वेक्टर के रूप में लिख रहे हैं, ठीक है। बाकी बोल रहे थे क्या ये हमेशा सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में लगता है, ऐसा नहीं, मैग्नेट, मैग्नेटिक फील्ड में भी आपको लगेगा, ठीक है, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों में लगेंगे, यहाँ तक कि जनरलाइज करके आप ग्रेविटेशनल फील्ड में भी लगा सकते हैं, लेकिन वो न्यूटन के कॉन्सेप्ट से थोड़ा अलग कॉन्सेप्ट होने लगे, जो कि जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जो कि आइंस्टीन के द्वारा दिया गया उस कॉन्सेप्ट में एक्चुअली चला जाएगा वो, ठीक है। The equation in terms of tensor notation, उसको आप कैसे दे सकते हैं, जो इक्वेशन है उसको tensor नोटेशन के फॉर्म में इस तरह से आप उसको दे सकते हैं, ठीक है। तो ये अब थोड़ा सा आपको अनजाना टाइप का लगे कि ऐसे कैसे लिखे हुए हैं, ठीक है। तो शुरुआती दौर में आप चीज़ों को पहचान रहे हैं तो आप शुरुआती दौर में उसको एक्सेप्ट करिए कि इस तरह से हम लोग उसको लिख सकते हैं, ठीक है। ये क्या लिखा हुआ है, जो वॉल्यूम फोर्स एक्चुअली जो है, ठीक है, pth component of the volume force है, उसको आप लिख सकते हैं क्या, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में epsilon naught E P do E Q by, ठीक है, डो एक्स क्यू, ठीक है, इस रूप में आप उसको जो लिख सकते हैं, ठीक है, जिसको आप एक तरह से इस रूप में भी आप इसको दे सकते हैं इस इक्वेशन के फॉर्म में, जिसको हम लोग इक्वेशन नंबर फोर लिए हुए हैं। ये पीएथ और क्यूएथ जो अलग अलग कंपोनेंट एक्चुअली, ठीक है, पीएथ और क्यूएथ, ठीक है। तो ये इक्वेशन फोर, तो ये एक तरह से आपके लिए थोड़ा सा अनजानता टाइप का है, तो आप इसको एक्सेप्ट करते हैं कि ये आपका tensor नोटेशन के फॉर्म में जो है हम लोग जो tensor क्वांटिटी जो कि आपको रहा करता है उसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हुआ आपका। अब जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड जो रहा करता है क्या रहता है, कंजर्वेटिव नेचर का होता है, ठीक है। तो कंजर्वेटिव फील्ड यदि है तो उसका क्या कर सकते हैं, कर्ल जो उसका होगा जीरो होगा एक्चुअली, ठीक है। तो कर्ल यदि जीरो होता है तो उसके जो भी क्वांटिटी एक्चुअली जो आप कर्ल को देते हैं तो देखते हैं ब्रैकेट में जो जो क्वांटिटी आता रहता है, ठीक है, तो वो क्वांटिटी एक्चुअली क्या होंगे, सब जीरो जीरो होंगे तभी तो आपको जीरो हो जाएंगे, ठीक है, वरना वो एक दूसरे को कैंसिलेशन टाइप का आपको रहना चाहिए तब जाकर के वो जीरो होंगे, ठीक है। तो हम लोग उसी के आधार पे जो इस कंक्लूजन को लिए हुए कि ये जो आपको डिफरेंट टर्म एक्चुअली जो आएंगे वो इक्वल है, ठीक है, इक्वल आपको रहेंगे तो आपका जो है ब्रैकेट में जो आपको क्रिएट होता हुआ रहता है तो माइनस होकर क्या कर देगा, वो सब टर्म को जो है कैंसिल आउट करता हुआ चला जाएगा। तो आप ऐसे समझिए कि जो कर्ल यदि ऐसा है तो आप इस तरह का जो है डिफरेंट कंपोनेंट के साथ इसको जो है आप लिख सकते हैं, पी एथ और क्यू एथ डिफरेंट डिफरेंट आपको कंपोनेंट हुए, ठीक है। अब जो है आपका इस तरह से जो आप लिखते हैं तो आप इसको लिख सकते हैं किस तरह से जो है, इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं एफ क्यू और do E P by do X, do X Q, ठीक है, इसको आप E Q do E Q by do X P ऐसे करके आप इसको लिख सकते हैं, और उसको जो है फिर आप इस रूप में आप इसको लिख सकते हैं इस तरह से लेकर के जो है, ठीक है। तो आप इसको आगे एक मिनट, यहाँ पे जस्ट थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, ठीक है, ये क्या मिस्टेक है, सिंपल सा मिस्टेक है ये, ठीक है, यहाँ पे ई क्यू एक्चुअली रहेंगे, ठीक है। तो आप इसको इस फॉर्म में जो एक्चुअली जो है इसको दे सकते हैं, ठीक। और ये आपका जो अंदर टर्म आपको चला गया तो इसको आप ई क्यू ई क्यू, तो इसको हम लोग ई स्क्वायर के रूप में लिए हुए, जिसको इक्वेशन नंबर फाइव ले लिए। इसको ई क्यू स्क्वायर भी लिख सकते थे, लेकिन हम लोग जो है इसको चूंकि सेम सेम टाइप का टर्म है तो उसको जो हम लोग ई स्क्वायर के रूप में हम लोग इसको दे दिए हैं, ठीक है।
अब जो है this equation, जो ये इक्वेशन है इक्वेशन नंबर फाइव जो है, ठीक है, ये जो इक्वेशन नंबर फाइव है उसको आप इस रूप में भी आप इसको लिख सकते हैं। जो आपको क्यू और पी के टर्म में था तो उसको इस रूप में भी आप एक्चुअली जो है दे सकते हैं, ठीक है। जैसे बोल बताया गया था कि आप जो है स्मॉल क्वांटिटी या स्मॉल डाइवर्जेंस क्वांटिटी को उसमें ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, तो उस तरह का जानकारी रखते हुए जो है आप इस इक्वेशन को इस फॉर्म में लिख सकते हैं, जहाँ पे डेल्टा पी क्यू जो वेरी स्मॉल क्वांटिटी आपको, ठीक है। तो इसको आप क्या है, इस कांस्टेंट को आप जो है इसके अंदर लेके जा सकते हैं, जो कि आपको इधर गया, तो ये इक्वेशन जो है एक्चुअली इसको आप ऐसे भी करके लिख सकते हैं। उधर जो आपको इक्वेशन नंबर फोर था उसको आप इस्तेमाल कर लिए इसके साथ जो है, तो कैसे लिख सकते हैं, कुछ इस तरह से आपका इक्वेशन लिखा जाएगा, जिसको हम लोग इक्वेशन नंबर सिक्स लेकर के चलें, ठीक है। सिंपल रूप से आपको काम किया हुआ है, ठीक है, पुट कर दिया गया जो इक्वेशन नंबर फोर है उसमें आप इस्तेमाल कर लीजिए पीछे वाला रिजल्ट, तो ये आप इस फॉर्म में लिख सकते हैं उसको जो है, ठीक है। अब जो है इसके बाद जो है कंपेयर करेंगे किसको, इक्वेशन थ्री और सिक्स को, जो कि पहले लिखा हुआ था, ठीक है। हम यहाँ लिख दिए ताकि कंपैरिजन यही हिसाब कर लीजिए। इक्वेशन नंबर थ्री के हिसाब से हम लोग जो है वॉल्यूम फोर्स को जो है लिखे थे पीएथ कंपोनेंट का इस तरह से, और अभी जो हम लोग लिखें वो इस तरह से लिखें, तो दोनों को क्या कर सकते हैं, इक्वेट कर सकते हैं। दोनों को इक्वेट करिएगा तो आप इसको इधर ले जा करके इंटीग्रेट कर दीजिए तो टीपीक्यू मिल जाएगा। टीपीक्यू आपको इस फॉर्म में, जिसमें आपको जो है इंटीग्रेट करिएगा तो एंटी डिफरेंशियल रहते हैं, तो ये आपको डिफरेंशियल वाला साइन हट जाएंगे, ठीक है। इंटीग्रेट करिएगा तो, तो टीपीक्यू जो आपको मिल जाएंगे वो क्या मिल जाएंगे, इतने के बराबर मिल जाएंगे। अब इस क्वांटिटी को जो है एज ए tensor, ठीक है, जो मैट्रिक्स के फॉर्म में जो हम लोग एक्सप्रेस करा करते हैं उसको हम लोग इस तरह से करके एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह से करके इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। और यही जो आपका क्वांटिटी, मतलब ये जो क्वांटिटी है इसको एज ए tensor जो है मैट्रिक्स फॉर्म में आप इस तरह से इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है। और ये चूंकि इलेक्ट्रिक नेचर में आप इसको एक्सप्रेस किए इसलिए इसको हम लोग मैक्सवेल्स इलेक्ट्रिक stress tensor बोलते हैं, ठीक है। वरना ये आप tensor के रूप में आप इसको जो है कंपोनेंट के रूप में भी दे सकते थे, T X T Y T Z ऐसे करके भी जो है, ठीक है। तो यही जो इक्वेशन रहता है इसको हम लोग मैक्सवेल इलेक्ट्रिक stress tensor या सिंपली रूप से इसको हम लोग जो Maxwell stress tensor एक्चुअली बोलते हैं, जो कि हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड के लिए एक्चुअली लाए हुए हैं, ठीक। तो ये आपका डेरिवेशन कंप्लीट हुआ। थोड़ा सा अनजाना था, लास्ट वाले स्टेप में हल्का लगा होगा आपको जो है, उसको एक दो बार देखते हैं, रिपीट करते हैं चीज़ें, फिर आप उसके साथ जो है क्या हो जाएगा, एक तरह से जो है कंफर्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो सिर्फ लास्ट वाले स्टेप में ही ऐसा लगा होगा थोड़ा बहुत जो है, बाकी जो है सब स्टेप आपको उधर का क्लियर एक्चुअली रहा होगा, ठीक है। तो यही इसका डेरिवेशंस थे। तो प्रैक्टिस आप अच्छा तरह से कर लेते हैं ताकि आप इसको जो है अच्छी तरह से रिप्रेजेंट कर पाइए, जहाँ भी प्रस्तुत एग्जाम वगैरह में करने का ज़रूरत हो वहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। बाकी इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का ये थोड़ा एक अलग सेक्शन एक्चुअली पड़ जाता है जिसमें tensor वगैरह का हम लोग इस्तेमाल करने लगते हैं, ठीक। बाकी तो इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का कई सारी चीज़ें पढ़ी गई, तो ये जो tensor आप देख रहे हैं जो कि कुछ टॉपिक के बारे में डिस्कशन रहता है, ठीक है।
आगे चल करके आपको रिलेटिविस्टिक इलेक्ट्रोडायनेमिक्स पढ़ने का जरूरत पड़ता है, जिसमें आप रिलेटिविटी और इलेक्ट्रोडायनेमिक्स के रूल को लगाया करते हैं। उससे भी आगे चाहिएगा तो क्वांटम इलेक्ट्रोडायनेमिक्स पढ़ सकते हैं, जिसमें क्वांटाइजेशन का रूल मतलब क्वांटम फिजिक्स, रिलेटिविटी का और साथ में इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का कॉन्सेप्ट को एक साथ हम लोग लेकर चलते हैं, जिसको क्वांटम इलेक्ट्रोडायनेमिक्स भी हम लोग उसको बोलते हैं, ठीक है। वो सब अलग टॉपिक, अभी आप मतलब जो पढ़ रहे हैं एक तरह से थोड़ा सा नया चीज़ पढ़ रहे हैं आप जो, ठीक है, जो कि Maxwell stress tensor है, यानी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसको सिलेबस के रूप में सिर्फ नहीं समझिए, सिलेबस तो अपने जगह पे है, ठीक है, एग्जाम अपने जगह पे है, बाकी एक, एक थिंकिंग एक्चुअली ये देता है एक्चुअली, जिसके सहारे हम लोग जो है आज के समय में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को जो है अच्छी तरह से समझते हैं, ठीक है, कि वह कैसे वह स्ट्रेस ट्रांसमिटिंग मीडियम है। बाकी तो हम लोग जो है रेडिएशन को आज के समय में क्वांटाइजेशन के नज़र में से भी या क्वांटम फिजिक्स के नज़र से भी हम लोग उसको स्टडी करते हैं, ठीक है। लेकिन क्लासिकली रूप से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रूप में जो है कैसे कैसे उसको हम लोग समझते हैं, तो एक उसमें जो है इंपॉर्टेंट चीज़ें रहता है वो tensor के फॉर्म में भी उसको समझना जो है, या स्ट्रेस ट्रांसमिटिंग मीडियम के रूप में उसको समझना, या स्पेस स्ट्रेस के रूप में उसको समझना, तो उसका एक्सप्रेशन क्या था ये ले आया गया, ठीक है। तो आप उसको रोक रोक करके बीच में जो है उसका आप लिख सकते हैं, नोट कर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी आराम से आपको सब चीज़ों को बताया गया है, उम्मीद करते हैं सारा चीज़ आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो यहीं पर आते हैं, प्रैक्टिस करते रहिए, रिवीजन करते रहिए और फिजिक्स को काफ़ी इंजॉय करते रहिए। काफ़ी इंटरेस्टिंग एक तरह से टॉपिक रहता है। सही से देखिए तो आप फिजिक्स जो पढ़ रहे हैं वो प्रकृति का नेचर के बारे में पढ़ते रहते हैं, जिन्हें आप गॉड बोला करते हैं या आप जो भी आप सुप्रीम पावर के रूप में समझते हैं, उनके आप आर्ट को या डिज़ाइन को आप समझ सकते हैं, जो यूनिवर्स एक्चुअली उनके डिज़ाइन या उनका छाप जो एक तरह से देख रहे हैं, उनके एक तरह से जो फॉर्म किया हुआ, ठीक है। तो एक तरह से आप इसको एक फिलोसफिकल या रिलीजियस भावना से भी इसको आप पढ़ सकते हैं कि जिस बनाने वाले को या जिसको आप सब कुछ बोलते हैं या गॉड का नाम या संज्ञा देते हैं या और भी आप एक्स वाई जेड जो भी आप बोलते हैं अपने अपने धर्म में, आप उनके बनाए हुए डिज़ाइन या रूल के बारे में एक तरह से फिजिक्स में पढ़ते रहते हैं, ठीक है। खैर ये तो अलग बातें हैं, हम लोग जो है जो टॉपिक था ये डेरिवेशन ये आपका कंप्लीट होता है, ठीक है। तो यहीं पर आने दे रहे हैं। बाकी आपको वीडियो कैसा लग रहा है, चीज़ें कितना समझ में आ रहा है या और भी क्या चाहिए आपको जो है, किस किस टॉपिक पर डिस्कशन चाहिए, ये सब जो है कमेंट सेक्शन में जरूर देते हैं, ठीक है। फीडबैक आप जरूर देते हैं तभी तो हमको मालूम चलेगा, क्योंकि आप तो सामने है नहीं, ठीक है। जो कमेंट सेक्शन में किए रहेगा उसी से हमको जानकारी मिलता है। क्लास में रहते थे क्या होता है, सामने सामने रहते हैं, आमने सामने रहते हैं, आपको भी जो मर्जी होता है पूछते हैं, हमको भी जो जानकारी मिलता रहता है, ठीक है, हम भी आपसे पूछताछ करते रहते हैं। यहाँ तो वन डायरेक्शनल हो गया आप, ठीक है, आप वीडियो देख रहे हैं या साथ में आप गाना भी सुन रहे हैं या कहीं और ध्यान नहीं है तो हम नहीं जानते हैं, ठीक है। लेकिन जब पढ़ाई आप अच्छा से कर रहे हैं, जो समझ में आपको आ रहा है या और क्या चाहिए उसके बारे में आप एज ए फीडबैक या जो भी जानकारी है आप उसको कमेंट सेक्शन में निश्चित रूप से देते हैं आप उसको जो, ठीक है। तो यहीं पर रहने देते हैं, डेरिवेशन को आप एंजॉय करते रहिए, ठीक है, प्रैक्टिस करते रहिए। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।